नमस्कार साथियो आप सभी का नरंदर विस्करम यूटूप चैनल में मैं नरंदर विस्करम हारदिक स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं सिक्चक बरती परिक्षा बर्ग एक वा बर्ग दो में किसे संबंदित टॉपिक पर आज का अपना टॉपिक रहेगा EWS है कि जो फाइनल लिष्ट या अंतिम चैनल सूची है वो किस प्रकार तयार होगी जिसी कि आपको पता है गत पिछली दिन दिनों कोट ने आदेश दिया है OBC और EWS पर कुछ सुनवाई हुई या अधिगंटी की संब्तिंग जिसे बताया गया है कि EWS की जो फाइनल लिष्ट बनेगी अंतिम चैनल सूची वह वह भरती कोट के अधिश के अनुसार रहेगी तो आपकी भरती बनेगी सेलेक्शन लिष्ट बनेगी सेलेक्शन लिष्ट बनने के बाद लेकर उसमें पूर्टा दिया जाएगा कि आपकी जो भरती है पूर्ट नरना ना आने तक कोट के अधिश के अनुसार रहेगी लेकिन मिरभाई जो EWS है कैटागरी EWS आरक्षन के तहत जिनका सेलेक्शन हुगा है पुबले को परेशान ना हो क्योंकि आपकी आरक्षन में किसी परकार की छिडखानी मुस्क्यले को हो जाए क्योंकि जो EWS आरक्षण है के अंधर सरकार द्वारत दीया गया है जिसे राश से भाव और लोग सभाम में पारत किया गया है फिर इसके बाद उस आरक्षण को दिया गया है कि इसलिए आपकी और अरक्षन में किसी प्रकार की कोई परिशारी नहीं आनी है थी उनकी जो भरती है भले ही वह कोट का अधिस्क आना है वह एड़व्य से भाईयों के पक्च में ही आने बाला है कोई ऐसा नहीं है कि आप की जो आपकी सिलेक्शन हो रहे हैं उसमें आपका अंतिम चेंउसूची में आपने के बाद आपको चंता बनी रही हुए तो बिलकुल आप परिसाल नहीं है आपके साथ सा गौफ होने बाला नहीं है आपका जो κोट का देश हैं आएगा वो आपके पक्ष में ही रहेगा बाले ही उस भर्ती में कोट के आदेश समय दिया गया कि EWS की जो भर्ती है कोट के आदेश हैं आदे रहेगी जिस प्रकार अभी यदी पानल लिश्ट में जनका नाम EWS से मैं है उसमें वानल लिश्ट में उनका अरक्ष्ण के तयत रहेगा और उन्हें जो एंग मिलेगी किसी प्रकार की कोई भी परिशानी नहीं आएगी फानल लिष्ट में का बेटिंग में है तो उनका फाने लिष्ट में यहीं नाम आएगा यह कोई कंडी ठोल रिजेक्ट हुए हैं तो उन्हें भी चांस दिया जाएगा किसी प्रकार की कोई परिशानी नहीं होगी अंगली वीडियो में बात करेंगे सभी केटागिरी की अंतिम चैनल सुची किस प्रकार त्यार की जाएगी एदिया आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए चैनल पर फश्टाम आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए क्योंकि मैं आपके लिए सिक्षक बरती परिक्षा से संबं टोपिक पर वीडियो बनाकर लेकर आता रहता हूं नमस्कार जैमाता दी रादे रादे जैसी राम